Hey guys what's up, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पे stock market for beginners. और आज होने वाला है गजब। वॉरेन बफे साहब की कंपनी का नाम तो आप लोग जानते होंगे, उनकी हुई थी अभी एजीएम और वॉरेन बफे साहब ने लगभग चार घंटे लगातार बोला सर, चार घंटे। सोच के देखिए सर, एक अपने लेट एटीज़ में चलता हुआ व्यक्ति जब सर चार घंटे लगातार बोलता है तो उसके लिए कितना दम चाहिए। और आप लोगों में से कितने लोगों ने देखी वो मीटिंग? मैंने देखी थी और आप लोगों के लिए एक प्रेजेंटेशन बना के लाया हूं, उसकी सारी समरी आपको बताऊंगा। और आज एक छोटा सा ऐलान भी करना चाहता हूं भाई, देखो अगर आपको गंद चाहिए, रोज वीडियो चाहिए, इंट्राडे टिप चाहिए, क्या होगा ये होगा, मार्केट बढ़ जाएगी, कल क्या होने वाला है, बहुत चैनल है दुनिया में, जाके देख लो। अगर आपको प्योर गोल्ड चाहिए, अगर आपको प्योर इन्वेस्टिंग स्ट्रेटजी जाननी है, अगर आप इनके चेले बनना चाहते हैं, अगर आप वाकई में इनकी स्ट्रैटेजीज के साथ चलना चाहते हैं भाई, तो भाई मैं इनके ऊपर पूरी पीएचडी कर रहा हूँ। इनके ऊपर जो जहाँ जब जैसे मिलता है मैं पढ़ डालता हूँ, उसको एकदम घोट लेता हूँ और आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। तो शांति से बैठिए सर और देखिए पूरी की पूरी समरी शांति से बैठ के। मैं फिर बोल रहा हूँ, अगर सर आपको गंद चाहिए, सर आप मुझसे मत पूछना इन्वेस्टिंग कौन से शेयर में करनी है, अपने आप सीखो। Number one. Number two, mutual funds वगैरह कुछ नहीं अभी देखना, इसी के अंदर एक रात छुपा इस प्रेजेंटेशन के अंदर। वॉरेन बफे जी ने एक लाइन में पूरी दुनिया को जो है वो खत्म कर दिया, देखिए कैसे। तो बात करते सर वॉरेन बफे साहब की जो मीटिंग थी उसके बारे में कि क्या रहा इनकी मीटिंग में। 2020 की ये मीटिंग थी और हुई थी ये आ, कल, और आज हम लोग बात करेंगे कि क्या-क्या इन्होंने कहा था और आपके काम की बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके अंदर डिस्कस होने वाली हैं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो है पूरा पूरा साथ देंगे। सबसे पहली खास बात, चार्ली मंगर साहब जो है वो मिसिंग थे। चार्ली मंगर कौन है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, उम्मीद करता हूं आप लोग जानते होंगे। चार्ली मंगर जो है वो मिसिंग थे एंड लेकिन वॉरेन बफे साहब ने साफ बोला कि he is in good health, तो घबराने की कोई ऐसा जरूरत नहीं है। He is 96 years old. Yes, Charlie Munger साहब जो है 96 ईयर्स ओल्ड हैं और बनता नहीं था इस समय कोई भी किसी भी तरह का हेल्थ रिस्क लेना, तो उन्होंने इस मीटिंग से दूर रहना सही समझा और जो कि सब नहीं सही समझा, but yes he is in good health as confirmed by mister Warren Buffett. Actually मैं कभी भी किसी को नहीं पता होता, तो आपके जो गुरु आते हैं ना रोज, हम बताएंगे मार्केट कहाँ जाएगी, कल होगी नीचे या कल होगी ऊपर, सब आपका फुद्दू बना रहे हैं, सब आपका फुद्दू बना रहे हैं। अगर कोई ये बता सकता ना, कोई माई का लाल ये बता सकता ना सस्टेनेबल बेसिस पे, कंसिस्टेंट बेसिस पे कि मार्केट ऊपर जाएगी या नीचे, तो भाई साहब वॉरेन बफे की जगह मैं आज आपको उसकी फोटो लगा के उसकी प्रेजेंटेशन दिखा रहा होता। तो बेवकूफ़ मत बनो, बेवकूफ़ बिल्कुल मत बनो। ये मत पूछो मार्केट कहाँ जाएगी, मार्केट वहाँ जाएगी जहाँ सर उसने जाना है, आप कुछ नहीं कर सकते। और एक बात यहाँ पे देखने वाली है कि जो वॉरेन बफे साहब ने किया अपनी प्रेजेंटेशन में वो मुझे बहुत अच्छा लगा। उन्होंने अमेरिका के बारे में बहुत सारे फैक्ट्स बताए, बहुत सारे फैक्ट्स बताए, बताया कहाँ से शुरू हुई थी, 1929 की ग्रेट डिप्रेशन के बारे में बात करी, 1929 जो स्टॉक मार्केट का लेवल था वो उसके बाद 1950s में आया, उसके बारे में बातचीत करी। और सारी बातें करने के बाद उन्होंने एक ज़बरदस्त चीज़ बोली, guys never bet against America. Yes, never bet against America, क्योंकि उनका मानना है कि अमेरिका ग्रो करेगा ही करेगा, कम व्हाट में ये कोविड आ जाए या किसी भी तरह की कोई बीमारी आ जाए, भाई अमेरिका ग्रो करेगा ही करेगा, क्योंकि अमेरिका ने इससे बुरी चीज़ें देखी हैं। अब आप बोलोगे सर आप अमेरिका की इतनी तारीफें क्यों कर रहे हो? मैं आपको यहाँ पे एक सोचने के लिए थॉट दे रहा हूँ।
India और अमेरिका में बहुत डिफरेंस है। अमेरिका को आज़ाद हुए लगभग 230-232 साल हो गए और इंडिया को आज़ाद हुए अभी कितने साल हुए हैं। आप ये सोचिए कि हम, हमें जब उतने साल हो जाएंगे जितने साल अभी अमेरिका को आज़ाद हुए हुए हैं, तो हमारी इकॉनमी कहाँ पे होगी साहब। हमने अमेरिका से तेज़ ग्रोथ ली अगर देखी जाए तो। सो हमें अब तैयार रहना चाहिए, हमें भी ऐसा बोलना चाहिए, never bet against India. Yes, India is an elephant, उठता नहीं है लेकिन जब उठ के चलना शुरू करता है तो उसे रोकने वाला कोई नहीं आ सकता इसके आगे, right. So never never ever, Arnab Goswami की याद आ रही है, never ever bet against India, right. So आपको इंडियन इकॉनमी पे भी ऐसे विश्वास रखना है जैसे वॉरेन बफे साहब को अमेरिकन इकॉनमी पे, एंड बिलीव मी हमें इंडियन इकॉनमी पे विश्वास रखना चाहिए, चीज़ें पॉजिटिव होंगी। और इररिस्पेक्टिव ऑफ द कौन सी पार्टी रूल कर रही है देश में और क्या चल रहा है, देखिए वो सब चीज़ें हैं कंसर्न की, लेकिन मैं आपको बता दूं कि हमारी इकॉनमी आगे बढ़ने वाली है, ये पक्की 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 बात है। तो जैसे वॉरेन बफे साहब बोलते हैं नेवर बेट अगेंस्ट अमेरिका, मैं आपको बोलना चाहता हूं नेवर बेट अगेंस्ट इंडिया, क्योंकि India is going to surprise everyone in the coming fifty years. Fifty years बहुत बड़ा होराइजन है, लेकिन याद रखिए अमेरिका को दो सौ ढाई सौ साल हो चुके हैं, तब जाके आज अमेरिका हमें सरप्राइज करता है ऐसी कंपनी से। चलिए, तो अब सर उसके बाद वॉरेन बफे जी ने अपनी फेवरेट चीज़ बोली कि सर इक्विटीज़ हमेशा बेटर रहेंगी बॉन्ड से। बॉन्ड आप नहीं समझते तो एफडी से इक्विटी हमेशा बेटर रहेंगी। क्यों बोली ये बात? क्योंकि बॉन्ड या एफडी में जब आप पैसा डालते हैं तो आपको उतना भी रिटर्न नहीं मिल पाता जितना आपका इन्फ्लेशन है, यानी कहीं ना कहीं अल्टीमेटली आपका पैसा जो है वो लॉस पे होता है, आपको दिक्कतें होती हैं, आपका पैसा खोता है, आपको फायदा नहीं होता है बॉन्ड्स या एफडीज में पैसा इन्वेस्ट करके। हाँ, अपना इमरजेंसी फंड हमेशा एफडीज में या फिर ऐसी जगहों पे जो बहुत ही सुपर लिक्विड हो और बहुत ही सुपर सेफ हो, वहाँ पे आपको पार्क करके रखना चाहिए अपना इमरजेंसी फंड। लेकिन जो आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है over and above your emergency fund, वो आपको हमेशा इक्विटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि इक्विटीज़ जो हैं वो हमेशा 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 बेटर होती हैं, किससे? बॉन्ड से या फिर एफडी से, राइट। अच्छा जी, देन इसके बाद जो है वॉरेन बफे साहब ने अपनी वही पुरानी एनालॉजी जो है देते हुए बताया कि आप समझ लीजिए कि आप एक जो है फार्म खरीद रहे हैं, राइट, आप एक फार्म खरीद रहे हैं। अच्छा, ये इक्विटी की एक और बात थी, वो भी मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से, फिर उस फार्म वाली बात पे चलेंगे। सो एक सबसे खास बात जो वॉरेन बफे साहब ने बताई, जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा और जो बहुत सारे बहुत सारे गधे लोग करते हैं, गधा बोल रहा हूँ, मुंह पे बोल रहा हूँ भाई, बताओ क्या कर लोगे, क्या उखाड़ लोगे, मैं मुंह पे तुम लोगों को गधा बोल रहा हूँ जो ये काम करते हैं, उधार लेके मार्जिन पे ट्रेड करते हैं और आपका ब्रोकर आपसे ये कराता है। ये financial intermediaries, not everyone but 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 most of them मैं शायद कह सकता हूं, ये फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज ये सिर्फ आपका नुकसान चाहते हैं, क्योंकि इनके नुकसान, आपके नुकसान में इनका फायदा होता है साहब। Not everyone, not everyone, मैं फिर से बोल रहा हूं, लेकिन ज्यादातर लोग सर यही कर रहे हैं। मैं जानता हूं खुद ऐसे लोगों को, बस आपसे वो ट्रेड करवाएंगे, सेल और बाय करवाएंगे, ताकि आप सेल और बाय करें, उनकी कमीशन बनती रहे। और वो आपको मार्जिन भी इसलिए देते हैं, आप अगर अपने पैसों से शेयर खरीदेंगे तो कम खरीदे जाएंगे, लेकिन जब आपको मार्जिन दिया जाएगा तो आप ज़्यादा शेयर्स खरीदेंगे, और जब आप ज़्यादा शेयर्स खरीदेंगे तो आपको ज़्यादा ब्रोकरेज देनी पड़ेगी। ब्रोकर कहेगा सर तुम कमाओ ना कमाओ, मैं कमाऊंगा। सो ये बात हमेशा याद रखिए जो वॉरेन बफे साहब ने बोली कि आपने कभी भी जो है इक्विटीज बाय नहीं करनी है। कैसे? आपने कभी भी मार्जिन पे ट्रेड करके जो है इक्विटीज बाय नहीं करनी है किसी भी हाल में, ये आपने बिल्कुल जो है वो ध्यान रखना है। हाँ, और साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि भाई बॉन्ड्स में, एफडीज में पैसा लॉन्ग टर्म वाला पैसा ना रखें, क्योंकि उससे आपको हो सकता है बहुत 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 ज़्यादा नुकसान। चलिए चलते हैं वापस और देखते हैं और क्या कहा वॉरेन बफे साहब ने। लीजिए सर, तो यहाँ पे हमने बोला एक बात कि भाई, अरे भाई आ जाओ जल्दी से। So never buy stocks on margin using borrowed money, ये तो आपके लिए एक फाइनेंशियल सिन होगा, फाइनेंशियल सिन होगा आपके लिए। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर और देखते हैं सर क्या इन्होंने जबरदस्त एग्जांपल दिया। When you buy farm you buy to produce food, you don't focus on the price every day. क्या कमाल की बात कही है, इसके बारे में आपको बताता हूँ क्या कहना चाहते थे। तो उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि अगर सर आप लोगों ने एक जो है खेत खरीदा है, आप देसी भाषा में बात करेंगे, खेत खरीदा है और आपका एक पड़ोसी है वो रोज आके आपको बोलता है इस खेत का ये प्राइस ले लो, इस खेत का ये प्राइस ले लो, आपको रोज सुबह उठ कर बताता है अपने आपके खेत का प्राइस क्या है, तो क्या आप रोज सुबह उठकर उसको खेत बेच दोगे? नो। ऐसे ही Stock Market है, वो रोज सुबह जब आप उठते हैं तो आपको Stock Market प्राइस बताती है आपके खरीदे हुए शेयर्स का। वो शेयर्स जो आपने सर Fundamental Analysis के बाद Value Investing करने के बाद लिए हैं, उनका रोज आपको प्राइस बताती है। रोज आएगी, कभी कम प्राइस बताएगी, कभी ज्यादा प्राइस बताएगी, लेकिन आपको यही सोचना है कि आपने खेत लिया था कि आप उसमें खेती करेंगे और उस खेती से पैसे कमाएंगे, लॉन्ग रन तक उसको अपने पास रखेंगे। आपने खेत इसलिए नहीं लिया था कि रोज सुबह उठ के अपना खेत बेच देंगे और फिर दो दिन बाद फिर खरीद लेंगे, फिर खरीद लेंगे <coughs> और फिर बेच देंगे। ये बेवकूफ़ी आपको कभी भी जो है वो Stock Market में नहीं करनी चाहिए, क्योंकि रोज Stock Market सुबह आके आपको एक प्राइस बताती है, राइट। सो फॉर्म वाला एग्जांपल जो है बिल्कुल याद रखिएगा। और एक खास बात उन्होंने बोली, अगर आपने, और ये सारे प्रिंसिपल्स गाइज अगर आप लोग हमारा Value Investing Fundamental Analysis का कोर्स देखेंगे, मैं आपको वहां सिखा रहा हूं। एक्चुअली फंडामेंटल में तो मैं इतना डिटेल में चला गया हूं, बैलेंस शीट के एकदम परखच्चे उड़ा दिए हमने बिल्कुल। वॉरेन बफे साहब के प्रिंसिपल्स पढ़ पढ़ के मैंने Fundamental Analysis के कोर्स में मैं आपको बैलेंस शीट एनालाइज करना सिखा रहा हूं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डेफिनेटली I will prefer कि आप लोग जो है लिंक्स देख लें आई बटन में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जरूर ज्वाइन करें फंडामेंटल Value Investing जो भी आपको सही लगे। एनीवेज, फिर उन्होंने एक जबरदस्त बात बोली और वो क्या, don't feel poorer when stocks go down by twenty thirty percent. जैसा कि भी हमने देखा क्रैश में सर ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो है वो शेयर्स ट्वेंटी थर्टी परसेंट के साठ साठ परसेंट तक नीचे चले गए। बड़े बड़े शेयर्स के नाम लेके बताता हूँ आपको सर, आप चेक कर लीजिएगा, एच डी एफ सी बैंक को देख लीजिए, टाइटन को देख लीजिए, और बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो सर बहुत नीचे नीचे गई। तो आपको कभी भी नाराज नहीं होना चाहिए, आपको कभी परेशान नहीं होना चाहिए। क्यों? ये सिर्फ एक अकाउंटिंग लॉस है साहब, ये रियल लॉस नहीं है। अगर आपकी कंपनी पे आपको विश्वास है, अगर कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रांग है तो बहुत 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 बढ़िया है, सब कुछ अच्छा होगा, सब कुछ आगे जाएगा, लॉन्ग रन में आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, राइट। चलिए अब देखते हैं सर नेक्स्ट इनका काम क्या था। उन्होंने बहुत सिंपल सी बात बोली, हाय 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 हाय, देख लो सुन लो पापियो दुष्टो, कह कह के थक गया। वॉरेन बफे साहब ने साफ बोला, साफ बोला, जो कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास नॉलेज नहीं है, ज्ञान नहीं है, वो एक काम करें, वो चुपचाप जाके एस एन पी फाइव हंड्रेड जैसे हमारा निफ्टी फिफ्टी या फिर हमारा सेंसेक्स है उसके अंदर, जैसे यूएस में चलता है एस एंड पी 500, आप जाके उसके अंदर इन्वेस्ट कर दें। Wow man, wow, he such a simple man. और इन्होंने एक बात कल और प्रूव करी कि investing is really boring, investing is really boring. आप इनको बैठ के चार घंटे सुन के देखिए, आपको समझ आएगा investing is really boring. Interesting बनाने के लिए जो आप थ्रिल करते हो ना इसके अंदर, हाय बढ़ गया बढ़ गया घट गया घट गया घट गया घट गया, वो सर थ्रिल आपको एक दिन ले डूबेगा। एनीवेज चलिए अब चलते हैं सर आगे, और उनकी वो आपको वर्ड बाय वर्ड दिखाते हैं उन्होंने क्या बोला। And in my view for most people the best thing to do is to own the S and P 500 index fund. People will try and sell you other things because there's more money in it for them if they do. क्या कह रहे हैं, इस लाइन को जरा अंडरलाइन कर लो भैया, इस लाइन के आसपास जो है बक्से बना लो बक्से, ये देखिए, because there is more money for them to do. ये लीजिए, ये मैंने बक्सा बना दिया आपके लिए। याद रखिएगा पीपल आपको सर बाकी चीज़ें बेचने की कोशिश करेंगे, म्यूचुअल फंड्स जिसमें सर बहुत सारी उनकी कमीशन बनती होंगी, बहुत सारा एक्सपेंस रेशियो होगा, जो टैक्स एफिशिएंट नहीं होंगे, आपको कभी नहीं खरीदने चाहिए। आपको याद रखना चाहिए कि आपने सिर्फ और सिर्फ index fund के अंदर पैसे लगाने, अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तो। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और ये देखिए सर कमाल की चीज़, वॉरेन बफे की कंपनी के पास इस समय 124 बिलियन पड़े हैं in cash. Yes, 124 billion in cash है इस समय वॉरेन बफे के पास। और उनसे बहुत सारे शेयर होल्डर्स ने सवाल भी पूछा कि आप इस समय जो है स्टॉक बाय क्यों नहीं कर रहे हैं, कैश क्यों रखे बैठे हैं। सबसे पहले कैश जो है वो उनके पूरे टोटल कंपनी के जो है ट्वेंटी परसेंट से कम जो है वो दर्शाता है, एक बात। दूसरी बात, वो इस समय स्टॉक्स क्यों नहीं बाय कर रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अभी हमारे पास जो है सही अपॉर्चुनिटी नहीं आ रही है, सही कंपनी में इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी जो है वो नहीं आ रही है। कमाल की बात है सर, हम हम सब लोग सोच रहे थे Stock Market बहुत क्रैश हो गई तो हमें भी इन्वेस्ट करना चाहिए, लेकिन इन्होंने अभी तक जो है इन्वेस्ट नहीं करा। और मुझे लगता है कि इसलिए इन्वेस्ट नहीं करा क्योंकि शायद जो उन्होंने शेयर्स पहले बाय कर रखे होंगे वो इससे भी कम प्राइस पे शायद बाय कर रखे होंगे। चलिए अब चलते हैं अगली स्लाइड पे और एक कमाल की चीज़, जितने भी एयरलाइन कंपनी के स्टॉक थे वो सारे के सारे बेच दिए हैं बर्कशायर ने। क्यों बेच दिए उसके कारण सर यहाँ पे कुछ मैंने लिखे हैं, जरा देखिएगा। सबसे पहली खतरनाक बात, कोई ड्यूरेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जो है वो नहीं दिख रही है एयरलाइंस के अंदर। ड्यूरेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कैसे कैसे निकालते हैं ये मैं Fundamental Analysis कोर्स में सिखा रहा हूं कि कैसे पता चलता है कि कंपनी के अंदर Fundamental Analysis करते समय आप ड्यूरेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को लोकेट कर सकते हैं। ये चीज़ मैं उस कोर्स के अंदर पूरा पूरा ढंग से सिखा रहा हूँ। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, अगेन मैं आपको यार मैं फोर्स नहीं कर रहा, in case you want to learn about investing please come, in case you want to learn about trading, technical analysis, फलाना फलाना, निकल लो भैया। Then not sure how many people will travel using airlines. अभी जो हुआ है कोविड में सर इसके इसका इंपैक्ट क्या आने वाला है और नहीं पता सर कितने लोग जो है एयरलाइन से ट्रैवल करेंगे। इनके डेट्स इंक्रीज हो रहे हैं या फिर इक्विटी डाइल्यूट हो रही है। बेसिकली इन लोगों को चाहिए पैसा, अब या तो डेट से आएगा या तो वो इक्विटी से आएगा, और दोनों ही चीज़ें वॉरेन बफे के बिजनेस मॉडल को यानी कि वॉरेन बफे के काम करने के तरीके को समझ बिल्कुल भी नहीं आती है, और इसलिए एयरलाइन से जो है इन्वेस्ट करके बाहर आ चुके हैं। एयरलाइंस से जो है इन्वेस्ट करके मतलब एयरलाइंस को बेच के जो है बाहर आ चुके हैं। और बता दूं मैं आपको एक खास बात कि एयरलाइंस जो है वो लॉस पे बेची गई है, लॉस पे। तो आप अपने आप को जो खिलाड़ी समझते हैं ना कि हमारा एक शेयर कभी गिर नहीं सकते, हम बता रहे हैं जी, जब वॉरेन बफे साहब सर लॉस पे पोजीशन कट कर सकते हैं तो आपको भी करनी पड़ सकती है। और ये देखिए, आपको अपनी मिस्टेक्स एक्सेप्ट करनी आनी चाहिए भाई साहब।
आपको अपनी मिस्टेक जो है एक्सेप्ट करनी आनी चाहिए। अगर आप अपनी मिस्टेक एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो आप जिंदगी में कभी जीत नहीं पाएंगे, इस बात को याद रखिएगा। सो एक्सेप्ट योर मिस्टेक्स। और अगर आपको किसी पोजीशन में लॉस हो रहा है, आपकी, आपकी कोई ऐसे शेयर्स हैं जिनके अंदर से आपको पता है कि इनका फ्यूचर बिल्कुल नहीं है, आप श्योर हो इस बारे में, तो उनको कट करने में कोई बुराई नहीं है, उनको बेचने में कोई बुराई नहीं है, बल्कि ये एक समझदारी वाला डिसीजन होगा। इससे पहले आपका कैपिटल पूरा खत्म हो जाए, मैं चाहूँगा कि आप सर वो स्टॉक बेच के बाहर निकलें, राइट। चलिए अब चलते हैं सर एक और खास स्लाइड पे, जो अब उनसे पूछा गया कि आप बर्कशायर को तोड़ क्यों नहीं देते। आपको पता है बर्कशायर का एक शेयर कितने डॉलर्स का है? If I am not wrong somewhere around ढाई लाख डॉलर के आसपास का, दो लाख चौहत्तर हज़ार के आसपास का होगा। दो लाख चौहत्तर हज़ार डॉलर बोल रहा हूँ, dollar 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 not rupees, एक शेयर। और उन्होंने सर इसको कोई ब्रेकअप नहीं कर रखा है। और एक बर्कशायर के अंदर है क्या, बहुत सारी कंपनीज हैं, बहुत सारी कंपनीज जो उन्होंने एक्वायर कर रखी हैं, उनके शेयर्स हैं। सो इनसे पूछा गया बर्कशायर को ब्रेक क्यों नहीं कर देते, तो वॉरेन बफे ने क्या कमाल का आंसर दिया सर। नंबर वन, ब्रेक करते सर टैक्सेस लगेंगे, ये हमेशा टैक्स एफिशिएंट रहते हैं। लॉन्ग रन की इन्वेस्टिंग का मजा यही है कि सर आपने एक शेयर को पचास साल तक पकड़ रखा है, पचास साल तक आप टैक्सेस को डेफर करते गए और जो पैसा बचता गया वो कंपाउंड होता गया। जिस जिस चीज़ जिस व्यक्ति को ये बात समझ आ रही है ना, उसे वीडियो गोल्ड लग रही होगी, गोल्ड। जो ट्रेडिंग वाले तो अब तक निकल चुके होंगे, परिंदे वो उड़ गए होंगे, वो कहेंगे हमें नहीं, हमें तो आज चाहिए, हमें आज चाहिए पैसा, दो जाके पैसा, Stock Market खुलेगी नौ बजे लग जाना उसके अंदर धड़ा धड़ा। एनीवेज, सो हाई टैक्सेस से बचना। दूसरा कैपिटल एलोकेशन इशू, क्या होगा जब अलग अलग कंपनी बन जाएगी तो एक कंपनी से दूसरी कंपनी में पैसा भेजने में बहुत दिक्कत होगी, भी सारी कंपनीज एक साथ हैं तो सर कहीं से कहीं भी कंपनी जो का पैसा जो है वो भेजा जा सकता है। And fees will also be saved, क्योंकि सर जब बेचेंगे खरीदेंगे, जब ब्रेकअप होगा तो बहुत सारी फीस जब फीस सर जो है वॉल स्ट्रीट को जाएगी। और वॉरेन बफे साहब हमेशा बोलते हैं मरता मर जाऊंगा लेकिन फालतू की फीस नहीं दूंगा इंटरमीडियरीज को। क्या लेसन है साहब। सो ये थी सर बर्कशायर की पूरी पूरी स्टोरी। और ये हूँ मैं को फाउंडर एड्यू 91, W W dot edu ninety one dot O R G. आपको कुछ भी हो सर Stock Market से रिलेटेड तो हमारी टीम को भी कॉल कर सकते हैं, उनके नंबर्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और आप इन्वेस्टमेंट अपनी शुरू कर दीजिए जल्दी से, पक्का कह रहा हूं मैं। और इन्वेस्टमेंट शुरू करिएगा अच्छे प्रिंसिपल्स के साथ, बढ़िया स्ट्रैटेजी के साथ। ट्रेडिंग व्रेडिंग छोड़ो भाई, लॉन्ग रन सोचो, बड़ा कैपिटल बनाएंगे आप। बीस पच्चीस साल आपकी उम्र है ही अभी कितनी, आप बीस पच्चीस साल संयम रखें, अपनी एक्टिव इनकम अच्छी बनाएं और बीस पच्चीस साल सर अगर दब के आप इन्वेस्टिंग करें तो बिलीव मी सर आप बीस पच्चीस साल बाद फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं, श्योर शॉर्ट फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं। उन गधों की तरह नहीं जो दिन भर लगे रहते हैं, दस दिन कमाते हैं और एक दिन में वो दस दिन कमाया हुआ सारा पैसा जो है गंवा देते हैं। जिसको जो सोचना हो सोचे, जिसको जो बोलना हो बोले, मेरी तरफ से भैया राइट। मैं भाई इन्वेस्टिंग को सपोर्ट करता हूं, करता हूं, करता था, करता रहूंगा। और वॉरेन बफे साहब को सर हमने अपना जो है गुरु मान लिया है, द्रोणाचार्य, हम बन गए एकलव्य और सीखते रहते हैं सर उनकी बहुत सारी मीटिंग से, उनके बहुत सारे राइटअप से, उनकी बहुत सारी किताबों से। उनसे पता नहीं मिल पाएंगे कि नहीं मिल पाएंगे, लेकिन हाँ दिल में सर अब वो बसे हुए हैं, तो भाई उनकी सारी लेसन्स मैं सीखता हूँ और आपको सिखा देता हूँ, राइट। चलिए जी, thank you very much, all the very best, stay connected, stay जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो मेरे प्यारे दोस्तों जीतना बंद। Bye bye and take very good care of your health, take very good care of your finance, take very good care of your investments and take very good care of your mummy papa. वो सबसे पहले, फिर हेल्थ और फिर सब कुछ। बाय।